जनरल शंकर रॉय चौधरी जी ने कहा कि ये गलत हुआ था, ये 40 जवान की जान बच सकती थी। जब जनरल साहब कहते हैं कि इतना बड़ा काफिला पाकिस्तान से सटे हुए हाईवे से ले जाना अपने आप में वनरेबल था, नहीं ले जाना चाहिए, इनकी जान बच सकती थी।
बात जब पुलवामा हमले की करते हैं तो कहीं ना कहीं आंखें नम हो जाती हैं और अपने शहीद हुए 40 जो है जवान याद आते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ये राजनीति का मुद्दा बन चुका है। यहां पर अगर देखा जाए तो अब सैनिकों पर भी राजनीति की जा रही है, लेकिन सच क्या है, झूठ क्या है, इसको लेकर भी जो है लगातार कांग्रेस पार्टी एक के बाद एक खुलासा कर रही है और satyapal malik भी इस पर खुलासा कर रहे हैं। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सबिता, स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, आपको बता दें कि शक्ति सिंह गोहिल, जी हां, शक्ति सिंह गोहिल ने यहां पर फिर से जो है यहां पर बीजेपी सरकार को घेर लिया है और ये बता दिया है कि पुलवामा का सच क्या है, आखिर क्यों मंदिर मस्जिद पर राजनीति की जाती है, मंदिर मस्जिद तोड़ दिए जाती है। तमाम बातों को यहां पर शक्ति सिंह गोहिल ने दूध का दूध पानी का पानी कर दिया है। सुनिए इस वीडियो को।
कांग्रेस पार्टी के लिए देश का हित दल के हित से हर वक्त ऊपर रहा है। हमने कभी भी सेना के नाम पर, आतंकवाद के नाम पे, विदेश नीति के नाम पे हमने राजनीति नहीं की है। आप सभी को याद होगा कि भाजपा की अगुवाई वाली सरकार थी, रघुनाथ मंदिर पे हमला हुआ, अक्षरधाम पे हमला हुआ, पार्लियामेंट पे हमला हुआ, यहां से आतंकवादियों को कांधार छोड़ने गए, पर कांग्रेस पार्टी ने उस वक्त की सरकार के साथ कंधे से कंधा मिला के आतंकवाद के खिलाफ लड़ने में साथ दिया। हमने उस वक्त राजनीति नहीं की, ना ही हमने सरकार पे अटैक किया। आज भी राष्ट्र की सुरक्षा के लिए, राष्ट्र हित में, देश हित में, दल के हित से ऊपर उठ के हम काम करते रहे हैं। हमें फक्र है, हमें नाज है, हमारे सेना के जवान, अर्धसेना के जवान बड़े मुश्किल दौर में राष्ट्र की सुरक्षा, हमारी सुरक्षा में तैनात रहते हैं और उसमें किसी को खरोंच भी आती है, हर देशवासी को दर्द होता है, दुख होता है। आपको याद होगा पुलवामा का हमला हुआ, सीआरपीएफ के 40 जवान शहीद हो गए। आप ही के लोगों ने, मीडिया के साथियों ने तब हमारे नेता राहुल गांधी जी के सामने माइक रखते हुए पूछा था कि क्या इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है, क्या इसको हवाई मार्ग से नहीं लाया जा सकता था? चुनाव सामने था, राजनीति हो सकती थी, पर एक मैच्योर्ड पॉलिटिशियन के नाते राहुल गांधी जी ने कहा था कि ये वक्त इन चीजों का नहीं है, यह वक्त कुछ और है। और संवेदनाएं जताई उन 40 जवानों के परिवार के प्रति और ऐसी घटना के लिए चिंता व्यक्त की, पर कोई पॉलिटिकल बात नहीं की। लेकिन आज हम, आपको भी सवाल होगा कि जिस कांग्रेस पार्टी ने पुलवामा पे स्टैंड लिया कि हम कुछ नहीं कहेंगे, आज हम आपके साथ जिन्होंने फौज में लंबी सेवाएं दी हैं उनके साथ बैठ के हम पुलवामा की बात क्यों करते हैं, आपको भी सवाल होगा। मैं जरूर इस सवाल का आपको जवाब देना चाहता हूं कि हमने नहीं कहा था और आज भी हम चुप रहते, लेकिन जब 18th chief of army staff, 18वें स्थल सेना के मुखिया, सबसे बड़ी पोस्ट आर्मी की, उसके ऊपर जिन्होंने सेवाएं दी, ऐसे जनरल शंकर रॉय चौधरी जी ने जो बात रखी है वो बात हमारे जज्बात को, हमारे दिल दिमाग को हिलाने वाली है। जो जवान अपनी जान पे बाजी लगा के सरहद पे हर दिक्कत का सामना करता है, अगर उस जवान को दिक्कतें आती है और या 40-40 अर्ध सेना के जवान सीआरपीएफ के शहीद होते हैं और उस पे जब 18th chief of army staff, 18वें स्थल सेना के मुखिया जनरल शंकर रॉय चौधरी जी ने कहा कि ये गलत हुआ था, ये 40 जवान की जान बच सकती थी। जब जनरल साहब कहते हैं कि इतना बड़ा काफिला पाकिस्तान से सटे हुए हाईवे से ले जाना अपने आप में वनरेबल था, नहीं ले जाना चाहिए, इनकी जान बच सकती थी।
एयरलिफ्ट करने की मांग आई थी सीआरपीएफ से कि इसे हमें ये रिस्की रूट पे मत ले जाइए, हमें एयरक्राफ्ट से लिफ्ट कर लीजिए। क्यों नहीं किया गया? जनरल शंकर रॉय चौधरी साहब, जिनका करियर बहुत बहुत अच्छा रहा, हम सबको उनके पर फक्र है, वो कहते हैं कि 40 जवान की जान गई, इसके लिए जिम्मेवार प्रधानमंत्री जी और एनएसए national सिक्योरिटी एडवाइजर वो है और इनका इंटेलिजेंस फेलियर है। हमने कभी पॉलिटिकल बात नहीं की, पर एक जनरल साहब जिसकी डॉटलेस कैरियर रही, जब वो कहते हैं तब हम चुप नहीं रह सकते हैं। ये काम वो आर्मी का या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का नहीं था, क्योंकि ये अर्धसेना के जवान थे, माने राजनाथ सिंह का रोल नहीं था। रोल यहां पे गृह मंत्री अमित शाह और प्रधानमंत्री का था, क्यों और उस वक्त पे राजनाथ सिंह गृह मंत्री के तौर पे, आज वो डिफेंस के तौर पे। मैं यही कहना चाहता था कि ये जो जिम्मेवारी होम की थी, आज जिसके पास डिफेंस है, क्यों ये नहीं किया गया? मैं जिन्होंने सेना में लंबी सेवाएं की हैं उनसे कर्नल रोहित चौधरी जी से बात कर रहा था, मैं हमारी विंग कमांडर अनुमा आचार्य जी से बात कर रहा था, वो कह रहे थे कि अर्ध सेना के बल को ले जाने लाने के लिए आर्मी के पास जो हवाई जहाज है वो और एयर इंडिया के हवाई जहाज पास्ट में भी कुरियर सेवा कहते हैं इसे, इसके लिए इस्तेमाल होते थे और ये हो सकता था, और वो क्यों नहीं हुआ, इसके लिए जिम्मेवार कौन है, ये सवाल है। मैं कर्नल रोहित चौधरी जी और विंग कमांडर अनुमा आचार्य जी से भी रिक्वेस्ट करूंगा, वो आपसे बात रखेंगे, आपके कोई सवाल होंगे तो उनका भी यहां पे स्वागत रहेगा। पर साथ ही साथ में एक आखिरी बात सुओमोटो जो मुझे करनी है वो कहना चाहूंगा कि अभी गृह मंत्री अमित शाह जी गए और एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट कर किया उन्होंने, एक इंच भी हमारी जमीन ना किसी ने ली है ना हम लेने देंगे। आप सबने इसको, कुछ चैनल्स ने तो बार बार चलाया अमित शाह जी का ये स्टेटमेंट। मैं आपको भारतीय जनता पार्टी के सीनियर एमपी तापीर गाओ जी, जो कि इसकी national एग्जीक्यूटिव के भी मेंबर है, उनका एक ट्वीट है, वो पढ़ता पढ़ के सुनाना चाहता हूं कि हमारे वहां से चाइना की पीएलए हमारे लोगों को उठा के ले जाती है, भाजपा के नेता कहते हैं। वो आगे बढ़ के कहते हैं कि Chinese PLA has abducted Shri Miram Taron, सत्रह साल के लड़के को लेके गए। उसके आगे कहते हैं कि China has constructed inside Indian territory Lungta Jor area, area का नाम भी वो बताते हैं, Lungta Jor area, China built three to four kilometre inside India. Bharat के अंदर तीन से चार किलोमीटर का इन्होंने रास्ता बना दिया है। और वो मोदी जी के शासन में, वो साल भी लिखते हैं इन 2018। आगे लिखते हैं under Siungla area, Bishing village of Upper Siang district, Arunachal Pradesh. मैं विनीत पुनिया जी को रिक्वेस्ट करूंगा आपसे ये जो इनका ट्वीट है वो साझा करेंगे। कौन सही है? ये जो national एग्जीक्यूटिव के मेंबर, बहुत ही सीनियर मेंबर पार्लियामेंट जो वहीं रहते हैं, वो सच बोल रहे हैं या गृह मंत्री जी कह रहे हैं कि एक ही जगह नहीं दी? दोनों एक ही शतरंज के चट्टे बट्टे हैं, सत्ता पक्ष के ही दोनों लोग हैं, national एग्जीक्यूटिव के मेंबर हैं एमपी के साथ साथ बीजेपी के। तो इसका भी जवाब वो दें, क्योंकि हमारी सेना के एक भी जवान की दिक्कत हर देशवासी के लिए चिंता का विषय है। 45 साल में चाइना की बॉर्डर पे 45 साल हमारे एक भी जवान को खरोंच नहीं आई थी, और मोदी जी के टेन्योर में बिहार रेजिमेंट के 20 जवान शहीद हो गए।
बीस जवान। और फिर जो स्टेटमेंट आया जिससे देश को नुकसान हुआ, यहां मित्रों ना कोई आया है ना कोई गया है, तो फिर ये बीस जवान बिहार रेजिमेंट के मेरे कैसे शहीद हो गए? तो ये हकीकतें कुछ आपके सामने रखी हैं।
तो सुना आपने इस वीडियो को। इस वीडियो को सुनने के बाद आपको पता लग गया होगा कि किस तरीके से यहाँ पर शक्ति सिंह गोहिल ने अपनी बातों को रखा। पुलवामा का जिक्र कर दिया, मंदिर मस्जिद का भी जिक्र किया और तमाम जमीनी स्तर का मुद्दों का जिक्र किया। लेकिन सर, सरकार से सवाल तो यही रहता है कि जब पुलवामा हमले की बात की जाती है तो कहीं ना कहीं आप उससे मुकर जाते हैं, आप पीछे हट जाते हैं। हालांकि सरकार ने जो है यहाँ पर बहुत कुछ किया है, आप सभी को पता है, लेकिन यहाँ पर satyapal malik और तमाम लोग यही कह रहे हैं कि इसमें बीजेपी की साजिश थी, इसको लेकर लगातार जो है मामला गर्म है। लेकिन दर्शकों, आपको क्या लगता है कि जो चालीस शहीद जो है शहीद हुए हैं, क्या यहाँ पर आपको लगता है कि यहाँ पर बीजेपी गलती हुई है? क्या आपको लगता है कि चालीस जवान शहीद हुए हैं उसमें सबसे बड़ा जो किसी का हाथ है वो बीजेपी का है? क्योंकि satyapal malik यही बात कर रहे हैं और शक्ति सिंह गोहिल ने भी कहीं ना कहीं इसको लेकर अपनी बात को रखा है। आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आज के लिए सिर्फ इतना ही। देखते रहिए SPN9news।